अहिंसा समता तुष्टिस्तपो दानम यशो अयशः भवंती भावा भूतानाम मत्तेव पृथक विधा। नमस्कार मित्रों। मित्रों, ये जो श्लोक है ये भगवद गीता के दसवें अध्याय का पांचवा श्लोक है, जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वो कहता है, अहिंसा समता तुष्टिस तपो, अर्थात अहिंसा समता संतोष तप, दानम यशो अयशः, अर्थात दान यश अपयश, भवंती भावा भूतानाम, अर्थात होते हैं ये भाव भूतों के, मत्तेव पृथक विधा, अर्थात मुझसे ही पृथक प्रकार के। तो श्री कृष्ण पिछले श्लोक में और इस श्लोक में जोड़ करके यहाँ पर जो कह रहे हैं वो कुछ इस प्रकार से है कि जो भूतों में होने वाले विभिन्न भाव हैं, जैसे कि बुद्धि, ज्ञान, मन की स्पष्टता, क्षमा, सत्य, आत्मसंयम, शांति, सुख एवं दुख, होना एवं न होना, भय एवं अभय, अहिंसा, समता, संतोष, तप, दान, यश एवं अपयश, ये सारे भाव मुझसे ही उत्पन्न होते हैं। तो श्री कृष्ण यहाँ पर विभिन्न प्रकार के भावों का वर्णन कर रहे हैं और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इनमें से अधिकांश भाव जो हैं वह सकारात्मक भाव हैं, किंतु कुछ ऐसे भाव भी हैं जो कि नकारात्मक हैं। तो यहाँ पर हम ये तो समझ सकते हैं कि किस प्रकार से सकारात्मक भाव जो हैं वह श्री कृष्ण से उत्पन्न होते हैं, किंतु यहाँ पर श्री कृष्ण कह रहे हैं कि मुझसे नकारात्मक भाव भी उत्पन्न होते हैं। तो सकारात्मक में तो उन्होंने बोला कि ज्ञान, मन की स्पष्टता, क्षमता, क्षमा, सत्य, आत्मसंयम, शांति, नाना प्रकार के उन्होंने यहाँ पर भाव बोले जो कि सकारात्मक भाव हैं, किंतु उन्होंने नकारात्मक भाव भी बोले। जैसे उन्होंने बोला कि दुख, या उन्होंने बोला कि भय, या उन्होंने बोला कि जो अपयश है, तो इस प्रकार के भाव भी उन्होंने बोला कि मुझसे ही उत्पन्न होते हैं। तो हमारे लिए अभी तो ये समझना तो सरल है कि श्री कृष्ण से जो सकारात्मक भाव हैं वह उत्पन्न होते हैं, किंतु हमको ये भी समझना चाहिए कि जो नकारात्मक भाव होते हैं वह भी वास्तव में श्री कृष्ण से ही उत्पन्न होते हैं। तो ये जो नकारात्मक भाव होते हैं ये श्री कृष्ण से क्यों उत्पन्न होते हैं, आइए उसको हम यहाँ पे समझते हैं। तो जो धार्मिक विचारधारा होती है उसमें हम जानते हैं कि ये बोला गया है कि जो भी अशुभ है उसका जो स्रोत है वह अज्ञानता है।
तो अज्ञानता के कारण व्यक्ति के जीवन में अशुभ फल आते हैं, ये तो हम जानते ही हैं। अब ये जो अज्ञान है ये वास्तव में क्या है? तो जो ये अज्ञान है वह वास्तव में ये है कि हम अपने मूल स्वरूप को नहीं समझ पाते। हम ये भूल जाते हैं कि हमारा जो मूल स्वरूप है वह दिव्य है, वह श्री कृष्ण है। हम इस मूल स्वरूप से भटक जाते हैं और इस कारण से हम अज्ञानता में चले जाते हैं। तो अब ये जो हम मूल स्वरूप से अपने भटक गए, इस कारण से हम श्री कृष्ण से पृथक हो जाते हैं। और श्री कृष्ण जो हैं वह इस संपूर्ण सृष्टि के स्वामी हैं। तो हमारा जो मूल स्वरूप है वह श्री कृष्ण है, अर्थात हमारा जो मूल स्वरूप है वह इस इस सृष्टि का स्वामी है। किंतु हम भूल जाते हैं इस बात को, और क्योंकि हम इसे भूल जाते हैं तो हम इस स्वामित्व को खो देते हैं। और जब हम इस स्वामित्व को खो देते हैं तो हमारे भीतर तब शंका उत्पन्न होती है। हम तब ये सोचते हैं कि हम इस सृष्टि के नियंत्रण में नहीं है, ये सृष्टि जो है ये हमारे नियंत्रण से बाहर है। और जैसे ही हमें ये भाव उत्पन्न होता है कि ये जो सृष्टि है ये हमारे नियंत्रण के बाहर है, तो हमारे भीतर फिर भय उत्पन्न होता है, क्योंकि तब हम इस सृष्टि की जो जो पहलू हैं, जो कि अनिश्चितताएं लेके आता है, उनके प्रति हम फिर संवेदनशील हो जाते हैं। तो क्योंकि हम संवेदनशील हो जाते हैं इस संसार में, इस सृष्टि में हो रही जो भी अनिश्चितताएं हैं, तो इस कारण से हमारे भीतर भय उत्पन्न होता है। और ये जो भय होता है यह फिर हमारे भीतर ये जो अशुभ हमारे पहलू होते हैं उनको उत्पन्न करता है। जैसे हमारे भीतर आसक्ति उत्पन्न होती है, हमारे भीतर वासना उत्पन्न होती है, ईर्ष्या उत्पन्न होती है, हमारे भीतर लोभ उत्पन्न होता है। और जब ये जो भावना हमारे भीतर उत्पन्न होती है, वासना, लोभ, ईर्ष्या, तो ये फिर हमारे लिए अपयश लेके आता है, ये हमारे लिए दुख लेके आता है। तो इस प्रकार से ये जो अज्ञानता के द्वारा उत्पन्न हुए ये जो भाव थे हमारे भीतर, ये हमारे लिए उत्पन्न होते हैं। तो ये हमारे पास आए कहाँ से? ये वास्तव में हमारे पास श्री कृष्ण से ही आए, क्योंकि श्री कृष्ण ही तो हमारा मूल है। अर्थात जो भी हम अनुभव कर रहे हैं, जो भी हम कर रहे हैं, वो सब हमारे पास श्री कृष्ण से ही आ रहा है। तो ये जो हमारी अज्ञानता होती है, इस अज्ञानता को दूर करने के लिए श्री कृष्ण हमें ये जो अशुभ भाव होते हैं वह भी भेजते हैं। इन अशुभ भावों को जब हम अनुभव करते हैं तो उसके द्वारा ही हम फिर श्री कृष्ण के समीप जा पाते हैं। और हमें यहाँ पे ये भी समझना चाहिए कि यदि हम श्री कृष्ण के साथ में जुड़े रहें तो ये नकारात्मक पहलू कभी आएंगे ही नहीं हमारे पास। तब तो हम सदा जो है सकारात्मक पहलू में रहेंगे, तो अशुभ ही अशुभ हमारे पास नहीं आएगा, शुभ ही शुभ हमारे पास में रहेगा। तो ये जो यहाँ पे भाव है, यही वास्तव में जो कबीर का दोहा है उसको समझाता है, जहाँ पे कबीर कहते हैं कि सुख में सुमिर सिमरन सब करे, दुख में करे ना कोई, जो सुख में सिमरन करे तो दुख काहे होए। तो वही बात है कि लोग जो होते हैं जब उनको सुख होता है तब तो वह श्री कृष्ण को भूल जाते हैं, और फिर जब उन्हें दुख होता है तब वो श्री कृष्ण का स्मरण करते हैं।
तो यदि व्यक्ति जो है वह सदा स्मरण करता ही रहे श्री कृष्ण का, तो तब तो दुख होएगा ही नहीं, तब तो कुछ अशुभ आएगा ही नहीं, क्योंकि तब तो आप श्री कृष्ण से ही जुड़े हुए हैं। तो यही बात है जो कि यहाँ पे इन दो श्लोकों के द्वारा श्री कृष्ण समझा रहे हैं कि सकारात्मक और नकारात्मक दोनों ही पहलू मुझसे उत्पन्न होते हैं। सकारात्मक पहलू उत्पन्न होते हैं जब व्यक्ति मुझसे जुड़ा रहता है, और नकारात्मक पहलू तब उत्पन्न होते हैं जब व्यक्ति मुझे भूल जाता है। तो जब मुझे वो भूल जाता है तो मैं उन्हें फिर ये नकारात्मक पहलू भेजता हूँ ताकि वह मेरा स्मरण कर सकें। तो आशा करता हूँ कि मैंने इस श्लोक को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। नमस्ते।